दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे Robert Lynd का एक फेमस एसे जिसका नाम है on the pleasures of ignorance. Ignorance के भी अपने बहुत सारे प्लेजर्स हैं, बहुत सारे फायदे हैं जो आज हम इस एसे में डिस्कस करेंगे। बहुत ही कमाल का एसे होने वाला है। चलिए शुरू करते हैं, मिलता हूं इस वीडियो के एंड में।
दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग प्लेजर्स ऑफ ignorance को समझने जा रहे हैं। पहले इस टाइटल का मतलब समझ लेते हैं। इस वर्ड ignorance का मतलब होता है किसी भी चीज़ के बारे में, एक्स वाई जी कोई भी चीज़ हो, उसके बारे में कंप्लीट नॉलेज ना होना। अगर आपको किसी चीज़ के बारे में कंप्लीट नॉलेज नहीं है तो दुनिया आपका मजाक बनाती है, मजाक नहीं बनाती तो आपसे बात करना पसंद नहीं करती है। लेकिन यहाँ पर Robert Lynd बोलते हैं कि ignorance का भी अपना मज़ा होता है। देखो कैसे वो मज़े गिनवाते हैं ignorance की। आप दुनिया भर में घूम लो, आपको हज़ारों लाखों लोग ऐसे मिल जाएंगे जो ignorance में जी रहे हैं। उनमें से तो कई ऐसे भी होते हैं जो अपनी ज़िंदगी में एक टाइप का बीच ट्री होता है और एक टाइप का एल्म ट्री होता है। इन दोनों पेड़ों में क्या फ़र्क होता है, ये फ़र्क जाने बिना ही मर जाते हैं। उनको अपनी लाइफ में ये तक पता नहीं चल पाता कि एक थ्रश और ब्लैक बर्ड के गाने में फ़र्क क्या होता है। अब ऐसा नहीं है कि हमने थ्रश और ब्लैक बर्ड इन दोनों बर्ड्स को कभी देखा नहीं अपनी लाइफ में, कहीं ना कहीं देखा होगा, लेकिन कभी हमने इनको नोटिस नहीं किया। बात तो ये है, हमारी पूरी ज़िंदगी हम पक्षियों से घिरे रहते हैं, बर्ड से, लेकिन हमें कभी ये पता नहीं चल पाता कि कौन सा पक्षी गाता है और कौन सा पक्षी नहीं गाता है। वो सब छोड़ो, आप तो ये बताओ, क्या आपने अपनी ज़िंदगी में कभी कुकू बर्ड को, कोयल को देखा है गाते हुए? अब ये मत बोलना कि कैसे नहीं देखा, आपने देखा नहीं है, बल्कि आपने ज़िंदगी भर उसे सिर्फ सुना है। और हमारे आसपास ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने कोयल बर्ड को आज तक देखा ही नहीं है। गाते हुए देखना तो बहुत दूर की बात है, उन्होंने कोयल बर्ड को ही नहीं देखा है कि ये कैसा पक्षी होता है। यहाँ पर जॉर्ज चैपमैन की दो लाइनों को कोट करते हुए वो बोलते हैं, When in the oak's green arms the cuckoo sings and first delights man in lovely springs. तो यहाँ Robert Lynd यही तो बोल रहे हैं, आपको कई चीज़ों के बारे में नहीं पता अपनी लाइफ में, तो ये प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। अगर आप ignorance में जी रहे हो तो कोई शर्म की बात नहीं है, क्योंकि इसका भी अपनी लाइफ में एक अलग मज़ा है। ऐसा होने से आपके पास एक ऑप्शन है, डिस्कवरी का ऑप्शन। मतलब हर गुजरते हुए स्प्रिंग के सीज़न के साथ आप कुछ नया सीखोगे। जैसे अभी आपने कोयल बर्ड के बारे में सीखा, हमारी लाइफ एक्साइटिंग बन जाती है अगर हम कुछ नया सीखते हैं तो। जैसे अभी आप ज़रूर जानना चाहोगे, इंटरनेट पर जाकर देखोगे कोयल कैसी दिखती है, क्योंकि आज तक बस हमने घने पेड़ों पर उसकी आवाज़ सुनी है, हमने कभी उसे देखा नहीं है। और देखा भी है तो इंटरनेट पर देखा है, लाइव कहाँ देखा है, कुछ ही लोग हैं जिन्होंने देखा है। और अगर आप कुछ उन महान हस्तियों में से हो जिन्होंने कोयल को देखा भी है और गाते हुए भी देखा है, तो भी मैं दावे के साथ कह सकता हूँ आप उसके क्राइम्स के बारे में नहीं जानते होगे कि वो क्या क्राइम करती है। आपको ये बात ज़रूर पता नहीं होगी कि कोयल अपने अंडे खुद का घोंसला बनाकर नहीं देती है, बल्कि दूसरों के घोंसले में जाकर देती है। और जब उसके बच्चे बाहर आते हैं तो वो सबसे पहला काम ये करते हैं कि दूसरों के अंडों को लात मारकर उस घोंसले से बाहर फेंक देते हैं। कितनी एक्साइटिंग बात लग रही होगी ना आपको, क्योंकि आप में से बहुत सारे लोग हैं जो ये बात पहले से नहीं जानते कि कोयल के बच्चे ऐसा करते हैं। लेकिन अगर यही बात मैं एक नेचुरलिस्ट से पूछूं जिसने अपनी पूरी ज़िंदगी वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफी करने में, वाइल्ड लाइफ लिखने में, पढ़ने में गुजारी हो, तो वो बोलेगा कौन सी नई बात है, मुझे तो पहले से पता है। देखो, मैं ऐसा कह सकता हूं कि उसने बुक्स में ये सब कुछ पढ़ा होगा, ए से लेकर जेड तक ये सारी नॉलेज ले ली होगी, ये बुक वाली नॉलेज। लेकिन क्या जब वो ये सीन लाइव देखेगा अपनी आंखों से कि किस तरह से वो अंडे लात मारकर दूसरे अंडों को बाहर निकालते हैं, तो कितना मज़ा आएगा उसको। ए से लेकर जेड तक पढ़ने का मतलब ये नहीं है कि आपने सब कुछ जान लिया, अभी भी आप हाफ इग्नोरेंट हो। यहाँ पर Robert Lynd क्या बोलते हैं कि आप हाफ इग्नोरेंट हो। इस दुनिया में कितना भी बड़ा नेचुरलिस्ट हो या साइंटिस्ट हो, कितना भी अपनी ज़िंदगी में जान ले, लेकिन एक बड़ा हिस्सा उसके सामने बाकी ज़रूर रहेगा जिसके बारे में उसे जानना बाकी रहेगा। देखो, मैंने पेड़ पौधों का और कोयल बर्ड का नाम लिया तो इसका मतलब ये नहीं है कि मैं सिर्फ बर्ड्स तक ही जानता हूँ और पेड़ पौधों तक ही जानता हूँ। मैंने अपनी लाइफ में जिस किसी से भी, जिस किसी को भी देखा है, जिस किसी से भी मिला हूँ, मेरे दिमाग में हमेशा एक ही सवाल आया है कि कितना कम जानता हूँ मैं इस दुनिया के बारे में। सूरज से लेकर चांद तक और चांद से लेकर फूलों के नाम तक, जब भी इन चीज़ों को देखा है तो एक ही चीज़ फील की है कि मैं कितना कम जानता हूँ इस दुनिया के बारे में। मुझे याद है मैंने एक बार एक लेडी थी, एक औरत थी, जिसको पूछते हुए सुना था कि पूनम का चांद हर महीने क्या एक ही डेट को आता है या एक, एक ही डेट को दिखता है, मतलब क्या अगले महीने भी सेम डेट को ये पूनम का चांद दिखेगा? लेकिन फिर वो अपनी ही बात को काटती हुई बोली, खैर अच्छा है मैं ये बात नहीं जानती, क्योंकि कुछ चीज़ों को ना जानना ही बेटर है, क्योंकि ये चीज़ ज़िंदगी में एक सरप्राइज़ की तरह होती है कि हर महीने जब हम पूनम का चांद देखते हैं तो देखते हैं अच्छा आज पूनम है, और ये एक्साइटमेंट, ये मज़ा हमें मिलते रहना चाहिए। जो लोग टाइम टेबल बनाकर डेट्स को मेंशन करते हैं, जो जानते हैं कि कल पूनम है, उनके लिए भी ये चीज़ एक्साइटिंग सी होती है जब वो लाइव फुल मून को अपनी आंखों से देखते हैं। आपको ये चीज़ पता है कि गर्मियाँ आ गई है, अब आम आने वाला है जो सबको पसंद होता है। अगर वो सीज़न में आ चुका है फ्रूट शॉप पर तो ज़रूर मेरे घर में भी आ जाएगा, आपको पता है। लेकिन फिर भी एक शाम को जब आकर फ्रिज खोल कर आप देखो कि अरे वाह, आपके मुंह से एक ही चीज़ निकलेगी कि अरे वाह आम आ गया। तो कहने का मतलब, हर चीज़ जानने का मतलब, समझने का मतलब ये नहीं है कि आप ignorance से फ्री हो गए। ignorance का प्लेजर आपके लिए कम नहीं हो जाएगा अगर आप चीज़ों के बारे में जान लेते हो तो। मतलब जैसे एक और एग्जांपल देता हूँ, मैंने इतनी सारी बुक्स पढ़ी है लेकिन मुझे एग्जैक्टली याद नहीं है कि कौन सी बुक में क्या था। एक फ्रेंच राइटर थे मॉन्टेन, उन्होंने कहा था कि मेरी मेमोरी बहुत ख़राब है। मॉन्टेन का नाम आप जानते होंगे। उन्होंने कहा था कि मेरी मेमोरी बहुत ख़राब है, लेकिन मुझे इस बात का ये एडवांटेज मिलता है कि मैं पहले से पढ़ी हुई किताब को जब दोबारा पढ़ता हूँ तो ऐसा लगता है जैसे मैं पहली बार पढ़ रहा हूँ, क्योंकि मेरी मेमोरी बहुत ख़राब है। यहाँ पर इस ऐसे के राइटर Robert Lynd बोलते हैं कि मेरी खुद की मेमोरी बहुत बार लीक करती है। जैसे मैं शेक्सपियर का हैमलेट और चार्ल्स डिकेंस की पिकविक पेपर्स कितनी ही बार पढ़ सकता हूँ। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि मैं ख़राब मेमोरी का प्रमोट कर रहा हूँ। ख़राब मेमोरी होने का मतलब ये नहीं है कि बहुत अच्छी बात है, कई फील्ड्स में इसके नुकसान होते हैं, लेकिन जिसके लिए ये अच्छी बात है वो अपनी पूरी ज़िंदगी प्लूटार्क और अरेबियन नाइट्स को पढ़ते पढ़ते, बार बार पढ़ते पढ़ते काट सकता है। और इसी के साथ वो इस ऐसे को ख़त्म करते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको प्लेजर्स ऑफ ignorance के बारे में पता चला होगा दोस्तों। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।
अब जब आपने ये वीडियो खत्म कर लिया है तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये ऐसे समझ में आया होगा और पसंद भी आया होगा। दोस्तों, मैंने टेक्स्ट बाय टेक्स्ट इसको समझाने की कोशिश की है। छोटा सा ऐसे है, कोई बड़ा ऐसे नहीं है। फिलहाल आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।